मेरे प्यारे दोस्तों कैसे हैं आप? दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं. एक जो किसी काम को करने के लिए किसी की मदद का इंतजार करते हैं, तो वहीं दूसरे जो हर काम को अपने ढंग से और लिमिटड चीजों के साथ कूरा कर देते हैं. और ऐसे ही लोगों को जुगाड़ू कहते हैं. दोस्तों, हमारी आज की ये वीडियो भी ऐसे ही लोगों पर आधारत है, जिनके जुगाड़ देखकर बड़े-बड़े साइंटिस्ट का दिमाग भी चकरा जाएगा. तो दोस्तों, बने रहिए इस मज़िदार वीडियो के साथ. चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो, जिसका टाइटल है Indian जुगाड, That Will Blow Your Mind. दोस्तों, शुरुवात करते हैं इस जबरदस्ट जुगाड से. इन लोगों ने पुराने ट्राक्टर और कुछ चीजों से ऐसी कमाल की मशीन बना डाली है, जिससे मिनिटों में धेरों इटें तयार होती हैं. सबसे पहले ये मिट्टी को इस तरह से डालते हैं. और फिर शुरू होती है इट बनाने की प्रक्रिया. इसके बाद दूसरी ओर से ये मिट्टी इट की शकल में बाहर आती जाती हैं. दोस्तों, ये मशीन मेहनत कश लोगों के लिए बेहद उप्योगी है, और इसे बनाने वाले की जितनी भी तारीफ की जाए कम है. एक जमाना था जब फसल काटने के लिए लोगों को बहुत मेहनत करनी पड़ती थी और फिर महंगी मशीनों का यूग आया. मगर इन से में लिए, इन्होंने अपने जुगार टेकनीक से ऐसा सेल्फ मेड यंत्र बना डाला, जिससे घंटों का काम मिन्टों में हो जाता है. दोस्तों, किसानों के लिए कोई कुछ करे या न करे, पर हमारे इन जुगारू भाईयों ने किसानों की खूब मदद की है. जुगार दिखाने में ये बिल्डिंग वर्कर्स भी कम नहीं है. यहां देखिए, पुराने स्कूटर की मदद से ऐसा जुगार बैठाया, कि ये मसाले से भरी तसलें आसानी से उपर पहुँच रही है. ये देखकर हम भी कह सकते हैं कि इंडिया में टैलेंट की कोई कमी नहीं है, बस उसे मौके की जरूरत है. दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले विडियो को लाइक करना न भूलें. बरसात का मौसम और भुट्टे का स्वाद, क्या घजब कॉम्बिनेशन है? मगर भुट्टे के दाने निकालना कोई आसान काम नहीं है. लेकिन इन जुगाडू लोगों के लिए ये बाएं हाथ का खेल है. देखिए कैसे ये बास के अंदर कुछ पेंच डाल कर भुट्टे के दाने अलग कर रहे हैं. वाँ, तुमने तो टेंशन फ्री कर दिया हमें. और ठीक इसी तरह ये आदमी जिसने इस काम के लिए पूरी की पूरी मशीन ही तैयार कर डाली. माई, टैलेंट हो तो ऐसा. अब इसी तरह यहाँ देखिए, गन्ने को छीलने में जहां हमारे सारे दांत बोल जाते हैं, वहाँ ये देशी जुगार के चलते कितनी आसानी से गन्ना छीला जा रहा है भाई. मगर दोस्तों, जो गार सिर्फ गन्ना छीलने भरका नहीं है, ये देखिए, इन्हें छोटे-छोटे टुकडों में काटने का भी काख हूँ प्रबंध किया है. भाई, वाकई, हमारे इंडिया के लोग कुछ भी इन्वेंट कर सकते हैं. साथियों, आपने बिजली या कोईले से चलने वाले प्रेस तो देखे होंगे, मगर इन अंकल जी से मिलिये, इन्होंने ऐसा नाया प्रेस तयार किया है, जो LPG गैस से चलता है. हाँ भाई, वो ही गैस जिस से हम खाना बनाते हैं. एक बात तो ता है, अंकल जी का दिमाग किसी सातिर साइन्टिस्ट से कम नहीं है, दोस्तों. क्यों? दोस्तों, अब इस उपकरन को देखिए. इसे भारत के टालन्टड लोगों ने बनाया है. बिना छुए, ये हैंड वॉश निकाल रहा है. आज के वक्त में इसकी कितनी जादा जरूरत है, ये आप समझ सकते हैं. अब बारी है इमस्त जुगाडू सिंग की. इब बचवा ने अपने हुनर से चार पहिये की गाड़ी बना डाली. वो भी गिनती की चीजों के साथ. भाई, मान गए तुम्हें. असली इंजीनियर तो तुम्हें हो. दोस्तों, जहां गाड़ी का एक पहिया खराब होते ही वो ठप पड़ जाती है, वहाँ इन भाई साहब ने तो कमाल ही कर दिया. देखिए तो, कैसे एक लकड़ी के सहारे ये इस टैंपो को 25 किलो मीटर तक ले गए? अगर आपको रूंग का दर्वासा बार-बार खोलने बंद करने में परिशानी होती है, तो ये जुगाण आपके लिए है. बस बटन धबाईए और खुल जा सिम सिम. तो देर मत कीजिए, जल्दी से कमेंट में हमें बता दीजिए. देश में कुरूना का काल चल रहा है. ऐसे में ये जुद पूरी जुगाण बेहद लाजवाब है. सोशल डिस्टेंसिंग और दूध का व्यपार. जै हो जुगाण उरान की. खेत में कटाई के बाद किसानों को भूसा उठाने में बड़ी मशक्कत करनी पड़ती है. पर इन लोगों ने अपनी सूजबूच से ट्राक्टर के साथ ऐसा आविश्खार कर दिखाया है. जिससे आसानी से भूसे को ट्रक में लोड किया जा रहा है. भाई जुगाण हो त साथियों जुगार दिखाने का हुनर सिर्फ इन लोगों के पास ही नहीं है. इस मेनिती किसान को देखिए, यह अपने दिमाग की बदौलत यहां नीचे मौजूद पानी को ऊपर की और पहुचा रहे हैं. इस किसान को हमारा दिल से सलाम है. और अंत में देखिए, यह अनोखा जुगार. किसने सोचा था कि इन हील्स का इस्तेमाल बीज बोने के लिए होगा? और यह मिनी हैंड पंप तो देखिए, कितना शानदार है यह. वो कैसे टीन से बाहर निकालें, वो इन भाई साहब से सीख लीजिए. अगर ज़्यादा घर में लगे और कूलर ना हो, तो यह देशी जुगार कूलर बना लेजिए. घर में मिक्सर का इस्तेमाल तो हर कोई करता है, मगर इस भाई ने तो ड्रिलिंग मशीन को ही मिक्सर बना दिया. भाई वा, बहुत खूब! दोस्तों, अब इस चित्र वाले देशी जुगार को देखिए. अब इस इमिज को देखिए. कमाल का जुगार है भाई. दोस्तों, हमारी जुगार से भरी ये विडियो यहीं तक. आपको इन में से कौन सा जुगार सबसे ज़ादा दिल्चस्प लगा ये हमें कमेंट में जरूर बताइए. प्यारे दोस्तों, कल फिर से मिलेंगे. तब तक के लिए खुश रहिए और अपना खयाल रखिए. आपने अपना बेहत कीमती वक्त मुझे दिया. उसके लिए आपका तही दिल से बहुत बहुत धन्यबाद.